हाँ तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम उमा कन्वर्टर के IPO के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि इस IPO के अंदर आपको कितना लिस्टिंग गेन मिल सकता है और आपको इस IPO के अंदर अप्लाई करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये कंपनी क्या काम करती है। देखिए, ये जो कंपनी है 2000 में ये कंपनी स्टार्ट हो गई थी, यानी कि ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे 20 साल से ज़्यादा ये कंपनी को स्टार्ट हुए हो चुके हैं। तो देखिए, जो कंपनी है, कंपनी फ्लेक्सिबल पैकेजिंग का जो मटेरियल होता है वो ये कंपनी बनाने का काम करती है। और अगर हम कंपनी के कुछ प्रोडक्ट पोर्टफोलियो की अगर हम बात करेंगे तो देखिए, जो मल्टी कलर पाउच होते हैं, जो स्टैंड अप पाउच होते हैं, जिप लॉक पाउचेज, वैक्यूम पाउचेज, जो पेपर बैग्स होते हैं और जो ई कॉमर्स के जो बैग्स वगैरह होते हैं, यानी कि जो आप ऑनलाइन से जो शॉपिंग से मंगाते हो उसके ऊपर जो पैकेजिंग मटेरियल होता है वो भी ये कंपनी बनाने का काम करती है। उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे जॉब वर्क बेसिस के ऊपर भी यहाँ पे ये कंपनी काम करवाने का काम करती है, यानी कि जो थर्ड पार्टीज वगैरह रहती है तो उनके लिए यहाँ पे वेरियस सर्विसेज ये कंपनी प्रोवाइड करवाने का काम करती है। तो यहाँ पे कंपनी ने एक एग्रीमेंट अंबुजा सीमेंट लिमिटेड के साथ में भी उन्होंने किया हुआ है, जिसमें अगर आप देखोगे तो जो प्लास्टिक वेस्ट होता है उसको डिस्पोज करने के लिए उनका यहाँ पे एक एग्रीमेंट था। तो यहाँ पे एक एनवायरमेंटली मैनर में उसे डिस्पोज करने की यहाँ पे कंपनी को ऑर्डर मिला था, वो यहाँ पे कंपनी ने उनके लिए एग्जीक्यूट किया है। तो देखिए, इतने अभी इतने छोटे लेवल पे ये कंपनी काम कर रही है तो वहाँ पे इतनी बड़ी कंपनी से एक तरीके से ऑर्डर मिलना एक तरीके से मेरे ख्याल से काफ़ी बड़ी बात मैं यहाँ पे ये मानता हूँ। उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे जो फूड इंडस्ट्री और जो बेवरेज इंडस्ट्री के अंदर जो पैकेजिंग मटेरियल की रिक्वायरमेंट होती है तो उसे ये कंपनी मैन्युफैक्चर करने का काम करती है। और उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री हो गया, पर्सनल केयर इंडस्ट्री हो गया, तो इसके अंदर भी जो भी पैकेजिंग की जो मटेरियल की रिक्वायरमेंट होती है वो ये कंपनी बनाने का काम करती है। तो देखिए, इसमें डेफिनेटली अगर आप देखोगे जो ई कॉमर्स के अंदर अगर आप देखोगे और खास करके अगर हम पेपर बैग की अगर हम बात करेंगे, जो पॉलीथीन के कंपैरिजन में यहाँ पे पेपर बैग का जो अगर हम डिमांड की अगर हम बात करेंगे, डेफिनेटली आने वाले टाइम पे हमें बढ़ती हुई नजर आएगी। क्योंकि अगर आप देखोगे अभी मिंत्रा हो गया, अमेजन हो गया, तो इनका भी जो पहले प्लास्टिक वाले बैग के अंदर उनका जो पैकिंग पैकेजिंग आता था, अभी अगर आप देखोगे तो उनका भी सारा भी पेपर बैग में आना स्टार्ट हो गया है। अभी रिसेंटली मैंने वन वीक पहले मिंत्रा से शॉपिंग की थी तो वहाँ पे डेफिनेटली पेपर बैग्स वगैरह ही आ रहे थे। अभी तक अमेजन पे अगर आप देखोगे अभी भी जो प्लास्टिक वाली जो पॉलीथीन्स होती है वो अभी तक वही आ रही है। लेकिन मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं यहाँ पे गवर्नमेंट के जो रूल्स एंड रेगुलेशन आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं यहाँ पे एक दो महीने में अमेजन भी हमें यहाँ पे पेपर बैग यूज करता हुआ नजर आएगा। अब अगर हम इनके आर एन डी डिवीजन की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे इनके दोनों डिवीजन पे इनकी आर एन डी फैसिलिटी हमें यहाँ पे नजर आती है। अगर हम कंपनी के मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी की अगर हम बात करेंगे तो दो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी कंपनी की हमें नजर आती है। एक कंपनी की सनटेज के अंदर है और दूसरी हमें यहाँ पे कंपनी की टिम्बा के अंदर नजर आती है। और दोनों यहाँ पे ये जो फैसिलिटी है कंपनी की गुजरात के अंदर हमें यहाँ पे नजर आती है। तो देखिए, कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में हम बाद में बात करने वाले हैं, लेकिन ये चीज़ों के बारे में हमने यहाँ पे मेनली कंपनी क्या करती है ये इसके बारे में हमने यहाँ पे अभी तक बात की है।
अगर हम कंपनी के ऑब्जेक्टिव की अगर हम बात करेंगे, यानी कि जो IPO से कंपनी को पैसा मिल रहा है उसे कंपनी कैसे यूटिलाइज करने वाली है, तो नॉर्मली यहाँ पे जो वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट है उसके लिए कंपनी का IPO आ रहा है, यानी कि जो डेली टू डेली कैश के रिक्वायरमेंट है उसके लिए यहाँ पे कंपनी अपने फंड को यूज करने वाली है। अब अगर हम कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में अगर हम बात करेंगे तो फाइनेंशियल से पहले अगर हम प्रमोटर्स की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे मिस्टर सुमेर राज लोढ़ा जी, उसके अलावा निर्मला लोढ़ा जी और उसके अलावा अभिषेक सुमेर राज लोढ़ा, ये तीनों हमें यहाँ पे कंपनी के प्रमोटर्स नजर आते हैं। अब अगर हम रेवेन्यू की अगर हम बात करेंगे तो देखिए 103 करोड़ से यहाँ पे रेवेन्यू का नंबर 187 करोड़ पे हमें आता हुआ नजर आया है। अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करेंगे तो ये नंबर 2.81 करोड़ से हमें यहाँ पे 4.94 करोड़ के लगभग आता हुआ नजर आया है। ऑल ओवर देखा जाए तो कंपनी के आ, अगर हम फाइनेंशियल की अगर हम बात करेंगे तो नंबर काफ़ी अच्छा है, लेकिन यहाँ पे कंपनी का डेट भी हमें काफ़ी ज़्यादा नजर आता है। अगर आप देखोगे 53 करोड़ के लगभग यहाँ पे कंपनी का डेट का नंबर था और अभी अगर हम देखेंगे तो लगभग 74 करोड़ का डेट हमें यहाँ पे कंपनी का नजर आता है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो कंपनी के लोन्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा हमें यहाँ पे नजर आते हैं। अगर हम एसेट के नंबर की अगर हम बात करेंगे तो ऑल्दो 112 करोड़ से यहाँ पे ये एसेट का नंबर भी हमें 151 करोड़ पे होता हुआ नजर आया है। तो ऑल ओवर देखा जाए तो यहाँ पे कंपनी के फाइनेंशियल्स वगैरह अच्छे हैं, लेकिन जो इतना बड़ा जो अगर हम डेट के नंबर की अगर हम बात करेंगे तो ये जो 74 करोड़ का डेट है ये काफ़ी ज़्यादा नंबर हमें यहाँ पे नजर आता है। तो कहीं ना कहीं अगर यहाँ पे अभी जो ग्लोबल स्लो डाउन होता हुआ नजर आ रहा है, कहीं ना कहीं कंजम्पशन थोड़ा कम होता हुआ नजर आ रहा है, तो वहाँ पे डेफिनेटली इनका जो पैकेजिंग वाला बिजनेस है वहाँ पे थोड़ा फर्क पड़ता हुआ नजर आ सकता है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से रेवेन्यू के नंबर अगर आने वाले टाइम पे कम होते हैं और वहाँ पर अगर इतना ज़्यादा डेट रहेगा तो वहाँ पे कहीं ना कहीं कंपनी हमें लॉस में आती हुई भी नजर आ सकती है। अब अगर हम IPO की डिटेल्स के बारे में अगर हम बात करेंगे तो देखिए 15 तारीख को ये IPO में ओपन होता हुआ नजर आएगा और 21 दिसंबर तक ये IPO में क्लोज होता हुआ नजर आएगा। यहाँ पे थर्टी थ्री रुपीज पर शेयर पे कंपनी शेयर दे रही है, चार हजार शेयर का हमें यहाँ पे लॉट नजर आता है। और अगर हम यहाँ पे IPO के इशू साइज की अगर हम बात करेंगे तो 18 करोड़ 41 लाख रुपीज का हमें यहाँ पे IPO नजर आता है। इसमें से अगर हम रिटेल कोटा की अगर हम बात करेंगे तो पचास परसेंटेज के लगभग का रिटेल कोटा में नजर आता है, यानी कि लगभग 9 करोड़ 20 लाख रुपए के लगभग हमें यहाँ पे कंपनी का रिटेल कोटा नजर आता है। उसके अलावा अगर हम यहाँ पे अगर हम वैल्यूएशन पैरामीटर्स पर अगर हम बात करेंगे तो देखिए 3.37 का ईपीएस हमें कंपनी का नजर आता है, यानी कि लगभग 9 से 10 के पी रेशियो पे कंपनी का IPO में आता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन अगर हम रिटर्न ऑन नेटवर्थ की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे काफी कम हमें रिटर्न ऑन इक्विटी कंपनी का नजर आता है, तो ये एक बड़ा प्रॉब्लम हमें यहाँ पे नजर आता है। लेकिन अगर हम नेट एसेट वैल्यू की अगर हम बात करेंगे ये नंबर 29 पे हमें नजर आता है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे price to book value almost one के लगभग ये कंपनी का IPO में आता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन देखिए कहीं ना कहीं यहाँ पे डेट कंपनी का काफ़ी ज़्यादा है, तो वो एक बड़ी प्रॉब्लम मुझे यहाँ पे कंपनी के पूरे वैल्यूएशन पैरामीटर्स में अगर देखा जाए तो वो एक बड़ा वैल्यूएशन में मुझे यहाँ पे इश्यू नजर आता है। और अगर हम जितनी भी पैकेजिंग कंपनीज है अगर हम उनकी अगर हम बात करेंगे तो वो लगभग 10 से 15 के पी रेशियो पे हमें यहाँ पे ट्रेड होती हुई नजर आ रही है, तो उनके कंपेरिजन में कोई ज़्यादा लोअर वैल्यूएशन लोअर बैंड पे कंपनी का IPO में आता हुआ नजर नहीं आ रहा है।
अगर हम टाइम टेबल की अगर हम बात करेंगे तो देखिए 26 को आपको पता चल जाएगा कि आपको अलॉटमेंट मिला है या नहीं। अगर अलॉटमेंट नहीं मिलता है तो 27 दिसंबर को आपको रिफंड मिल जाएगा और 28 दिसंबर को आपके डीमैट अकाउंट में शेयर्स आ जाएंगे अगर अलॉटमेंट मिलता है, और 29 दिसंबर को ये कंपनी हमें लिस्ट होती हुई नजर आएगी। अब अगर हम यहाँ पे एक लॉट को अप्लाई करने के लिए अगर हम बात करेंगे तो एक लॉट को अप्लाई करने के लिए यहाँ पे one lakh thirty two thousand rupees लगेंगे और रिटेल कैटेगरी के अंदर आप सिर्फ एक लॉट की एप्लीकेशन ही लगा सकते हो। अगर आपको एक लॉट से ज़्यादा की एप्लीकेशन अगर आपको लगानी है तो आपको एच एन आई कोटा में एप्लीकेशन लगानी पड़ेगी। वैसे एच एन आई के अंदर अगर हम देखेंगे तो प्रपोर्शन बेसिस का हमें यहाँ पे अलॉटमेंट बेसिस नजर आता है, यानी कि अगर I P O hundred times अगर सब्सक्राइब हो जाता है तो अगर आपने सौ लॉट की एप्लीकेशन लगाई होगी तो ये आपको वहाँ पे अलॉटमेंट मिलेगा। और जो कि मुझे लगता है कि यहाँ पे लगभग नौ करोड़ के लगभग ही हमें IPO नजर आता है, तो डेफिनेटली हंड्रेड टाइम का सब्सक्रिप्शन हमें यहाँ पे देखने को मिल सकता है। और अगर आपको यहाँ पे कंफर्म अलॉटमेंट अगर एच एन आई में चाहिए तो वहाँ पर अगर आप सौ लॉट की एप्लीकेशन अगर आपको लगाते हो तो कहीं ना कहीं आपको वहाँ पे one point three two crore की एप्लीकेशन आपको लगानी पड़ेगी, जब जाके एक लॉट की एप्लीकेशन आपको वहाँ पे कंफर्म मिल जाएगी। क्योंकि मेरे ख्याल से देखा जाए वैसा आपको नहीं करना चाहिए, क्योंकि यार एक करोड़ की एप्लीकेशन लगा के अगर आपको सिर्फ अगर एक लाख की एप्लीकेशन मिल रही है वो मेरे ख्याल से कोई सेंस वहाँ पे मुझे उसमें नजर नहीं आता है। तो मेरे ख्याल से देखा जाए तो एज अ होल ये कंपनी अच्छी नजर आती है। आ, अभी हमने सुबह ही एक अरिहंत अकेडमी करके एक कंपनी का IPO की वीडियो बनाई थी, तो उसके कंपैरिजन में अगर हम देखेंगे तो ये कंपनी अच्छी नजर आती है फाइनेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से। और मैंने एसएमई में रिसेंटली देखा है कि मार्केट फॉरवर्ड लुकिंग पे नहीं देखता, यानी कि आने वाले टाइम पे ये कंपनी में क्या होने वाला है उस पर ज़्यादा लिस्टिंग गेन पे फोकस नहीं किया जाता है। पास के कंपनी के फाइनेंशियल्स कैसे उसके बेसिस पे मार्केट वहाँ पे वैल्यूएशन निकालने की कोशिश करता है, उसके हिसाब से मार्केट में हमने इंटरेस्ट बनता हुआ नजर आता है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो मेरे ख्याल से definitely listing and point of view से मुझे लगता है कि आपने इस कंपनी में अप्लाई करना चाहिए। जिस तरीके की फिनोमिनल लिक्विडिटी अभी मार्केट में अवेलेबल है तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे लगता है कि लगभग 20 से 30 परसेंटेज के मिनिमम लिस्टिंग गेन आपको यहाँ पे मिलते हुए नजर आएंगे। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि उमा कन्वर्टर के IPO के बारे में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.